Hello everyone, welcome back to this video. तो true Engineer की इस वीडियो में आपका स्वागत है। और यार आज की इस वीडियो के अंदर हम complete ADA के सारे Topics देखने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ने ईमेल किया था, पाँच छः बच्चों ने, और दो चार बच्चे कमेंट भी कर रहे थे, तो मैंने सोचा यार चलो वीडियो बना देता हूँ। तो unit 1 के अंदर अपने Topics बहुत सारे हैं, जैसे ये एल्गोरिथम क्या होती है, बेसिक एल्गोरिथम क्या होती है, ठीक है। अब पूछ सकता है एल्गोरिथम बेस्ट कौन सी होगी, तो आपको बताना है जिसका टाइम सबसे कम लगे और क्या साइज़ भी उसका कम हो, मतलब स्पेस कम ले रहा हो, ठीक है। तो ये एल्गोरिथम आपको डिफाइन करनी पड़ेगी, या फिर आपको बोल सकता है कि एल्गोरिथम को डिज़ाइन कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें बेसिक में पूछा जा सकता है। फिर जो सेकंड टॉपिक है जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विच इज़ एजम्टोटिक नोटेशन। तो एजम्टोटिक नोटेशन यार तीन तरीके के होते हैं, big O, omega and theta. तो इसके बारे में आपको पूछा जा चुका है, बिग ओ ओमेगा भी एक बार दो बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में दिख चुका है, तो एक बार इसको पढ़ लेना, शॉर्ट नोट में आ सकता है। फिर हीप सॉर्ट भी आ रहा है, इसके अंदर आपका हीप का स-, मतलब हीप डिलीशन भी आ सकता है, हीपीफाई आ सकता है, मतलब हीप सॉर्ट बताना आ सकता है, ठीक है। इसके अंदर हीप सॉर्ट की आपकी एल्गोरिथम, एक एल्गोरिथम लिखने को भी आ सकती है, तो हीप सॉर्ट भी एक इसका पार्ट है यूनिट नंबर 1 का। फिर उसके बाद आता है अपना डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक। तो डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक मेरे ख्याल से आप लोग को सबको क्लियर ही होगा, तो एक बार इसकी डेफिनेशन पढ़ लेना, इसको डिफाइन कर लेना। तो अगर आपसे कोई बाय चांस पूछ लेता है एग्जाम के टाइम पे कि डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक क्या होती है, तो आप उसको अच्छे से लिख सको, ठीक है। फिर यूनिट नंबर 1 के अंदर जो define, divide and conquer technique है ना, उसी के कुछ एल्गोरिथम्स या फिर उसी की टाइप्स हैं, मतलब जो डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक को फॉलो करते हैं, तो वो है बाइनरी सर्च और एम एस मतलब मर्ज, मर्ज सॉर्ट हो गया, क्विक सॉर्ट हो गया और स्ट्रेसेंस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो ये चार चीज़ जो है वो अपना डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक को फॉलो कर रहा है। तो स्ट्रेसन मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का हम क्यों यूज़ करते हैं, because थोड़ा सा इसमें टाइम जो है कम लगता है। तो इसका टाइम जो होता है टू पॉइंट टू की पावर, अ, मतलब नॉर्मली क्या होता है एन का क्यूब होता है मल्टीप्लिकेशन में, बट इसमें होता है एन की पावर 2.81 के आसपास, तो थोड़ा सा टाइम रिड्यूस हो जाता है, इसीलिए हम स्ट्रेसेंस का मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करते हैं। इसमें एडिशन बढ़ जाता है बट एक सब्ट्रैक्शन कम हो जाता है, तो सब्ट्रैक्शन के कारण मतलब थोड़ा सा इसका टाइम जो होता है रिड्यूस होता है। तो नॉर्मल मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन और स्ट्रेसेंस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में डिफरेंस भी आने के चांसेस हैं, क्योंकि अभी तक जो नहीं आया वो ज़्यादा आने के प्रोबेबिलिटी रखता है। फिर यूनिट नंबर 2 की बात करें तो यूनिट नंबर 2 के अंदर देखा जाए तो ग्रीडी स्ट्रेटजी है। ग्रीडी स्ट्रेटजी मतलब ग्रीडी अप्रोच जो भी हो सकता है, उसके अंदर ऑप्टिमल मर्ज पैटर्न आता है, ठीक है, और हफमैन कोडिंग आती है, मिनिमम स्पैनिंग ट्री आता है, नैपसैक प्रॉब्लम आती है और जॉब सीक्वेंसिंग या जॉब शेड्यू-, जॉब सीक्वेंसिंग भी आती है, ठीक है। इनकी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, इनमें से किसी का भी एल्गो लिखना आ सकता है। फिर एक जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है M S T. M S T मतलब, अ, मिनिमम सौ-, मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री। और इसी में एक और टॉपिक आता है जो क्वेश्चन नंबर 3 लिखा है मैंने, डिजास्टर एल्गोरिथम, जो कि है सिंगल सोर्स का शॉर्टेस्ट पाथ निकालने के लिए।
तो यहाँ पे यूनिट टू के सारे टॉपिक जो होते हैं कवर होते हैं, ठीक है। मैंने शॉर्ट शॉर्ट में लिखा है जिसके थ्रू आपको ज़्यादा डर ना लगे। आप चाहो तो कंटेंट कहीं से भी निकाल सकते हो Topics वगैरह का, बट उसमें बहुत एकदम घिचर पिचर लिखा रहता है। तो नॉर्मली ये सारे Topics ही हैं, ठीक है। मैंने इसको अच्छे मैनर में लिखा, शॉर्ट मैनर में लिखा, जिससे कि आपको डर ना लगे। फिर बात करें क्वेश्चन यूनिट नंबर थर्ड की, तो यूनिट नंबर थर्ड के अंदर अपना डीपी आती है, DP stand for dynamic programming, ठीक है। तो आपसे पहला क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि भाई डीपी में मतलब डायनेमिक प्रोग्रामिंग में, ग्रेडी स्ट्रेटजी में और डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक में, इनमें से किसी का भी डिफरेंस पूछ सकता है, तो ये भी तैयार करके रखना, ठीक है। फिर जीरो वन नैपसेक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यूनिट टू में जो अपन ने नैपसेक पढ़ा था या फिर पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो वो फ्रैक्शनल नैपसेक है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों में से कोई भी आ सकता है, किसी की भी एल्गो लिखनी आ सकती है, तो रेडी रखना। फिर उसके बाद यूनिट थ्री का जो थर्ड नंबर का टॉपिक है which is multi stage graph, इसके भी क्वेश्चन आपको कई जगह पे दिख जाते हैं। मल्टी स्टेज दो तरीके की होती है, फॉरवर्ड अप्रोच और बैकवर्ड अप्रोच की, तो दोनों आनी चाहिए, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, पूछा भी जा सकता है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मल्टी स्टेज ग्राफ दो तीन जगह पे दिखा हुआ है। रिलायबिलिटी डिज़ाइन भी एक आध जगह दिखी हुई है, तो इसको भी पढ़ लेना। फिर फ्लॉयड वॉर्शल का जो मैट्रिक्स बनाने का होता है, सॉल्व करने का, वो भी एक दो जगह पे क्वेश्चन आया हुआ है। मैट्रिक्स गिवन होती है या तो फिर आपको ग्राफ गिवन होता है, उसके थ्रू आपको क्या बनाना है, फ्लॉयड वॉर्शल के थ्रू सॉल्व करना रहता है। तो ये अपने यूनिट थ्री के Topics हैं। अब यूनिट फोर के अंदर मैं Topics की बात करूँ तो पहला टॉपिक है बैक ट्रैक, या फिर उसका जो कॉन्सेप्ट है बैक ट्रैक का, यूनिट नंबर फोर का नाम ही बैक ट्रैक है, बैक ट्रैकिंग कहते हैं इसको। तो उसका आपको क्वेश्चन दिख सकता है। और एन क्वींस प्रॉब्लम या फिर इसको कह लो एट क्वीन प्रॉब्लम के नाम से भी आ जाता है। एन मतलब ज़्यादा नंबर हो जाएंगे, कोई भी नंबर आप ले सकते हो। फिर हैमिल्टोनियन साइकिल हो गया, ग्राफ कलरिंग हो गया, ब्रांच एंड बाउंड का यहाँ पे बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, उसी का एक पार्ट है सेल्समैन प्रॉब्लम। तो सेल्समैन प्रॉब्लम से भी क्वेश्चन दिखे हैं, ब्रांच एंड बाउंड से भी हर साल एक एक क्वेश्चन आ रहा है, ग्राफ कलरिंग का भी लगभग क्वेश्चन दिखता है। तो ये तो आप करके चलो। और लास्ट जो टॉपिक बच रहा है इसका यूनिट नंबर फोर का, which is parallel algorithms. फिर लास्ट यूनिट है which is unit number five, इसमें आपको बेसिक ट्री और ग्राफ के कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए। जनरली ट्री के ग्राफ मतलब ट्री के कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इसमें आपको binary tree, binary search tree, B tree, height balance tree, traversal technique आनी चाहिए ग्राफ और ट्री की, B F S, D F S क्या होता है, एन पी कंप्लीटनेस। तो इसमें सारे Topics का एक एक बार कभी ना कभी पूछा गया। मोस्टली जो क्वेश्चन पूछते हैं वो बाइनरी सर्च ट्री या फिर हाइट बैलेंस ट्री के ऊपर, और कभी कभी पूछ लेते हैं तो B F S, D F S के ऊपर, और कभी एन पी कंप्लीटनेस के ऊपर पूछा जा सकता है, ठीक है। अब मैं Important Topics बता देता हूँ। ये अपने मोस्ट जो सारे Topics जो हैं एडा के वो यही हैं। अब इनमें इंपॉर्टेंट क्या है वो देख लेते हैं। तो देखो यूनिट नंबर वन की अगर मैं बात करूँ तो हीप सॉर्ट इंपॉर्टेंट है।
अजमटोटिक नोटेशन एक बार पढ़ोगे तो वो भी समझ में आ जाएगा। और डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक के एग्जाम्पल देख लेना, मतलब binary search, binary sort, binary search, merge sort, quick sort और स्टेशंस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, ये एक बार चेक कर लेना। आसान है, बहुत आसान है पहली यूनिट। फिर बात करते हैं यूनिट नंबर टू के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। तो यूनिट नंबर टू के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो यार डिजिक्स्ट्रा एल्गोरिथम, जो कि सिंगल सोर्स शॉर्टेस्ट पाथ के नाम से भी आ सकती है। दूसरा है मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री, ठीक है। तो ये दो टॉपिक तो अपने को करने ही करने हैं। टाइम बचता है तो फ्रैक्शनल नैपसैक भी जरूर करके जाना। यूनिट थ्री की बात करें तो zero one knapsack super important है, मल्टी स्टेज ग्राफ भी करके जाना। और इसके बाद जो फिफ्थ नंबर का question which is Floyd Warshall, तो ये तीन टॉपिक यूनिट नंबर थ्री से एटलीस्ट करके जाना। फिर बात करें यूनिट नंबर फोर की, तो यूनिट नंबर फोर के अंदर आपको हैमिल्टोनियन साइकिल अभी तक नहीं पूछा है, बट चांसेस हैं कि पूछ सकता है, क्योंकि यूनिट फोर और यूनिट फाइव में गड़बड़ी होती है प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग। दो हज़ार जो बीस, अ, जैसा था वैसा नहीं बन रहा है, बट दो हज़ार बाईस में अब आपने एम थ्री दिया होगा तो आपको पता होगा कि थोड़ा सा यूनिट फोर और यूनिट फाइव में ज़्यादा गड़बड़ी कर रहे हैं। तो अपने को क्या करना है, जो नहीं आए उनको भी देखना है, इसीलिए मैंने पहले सारे टॉपिक कवर करें। तो यार सबसे पहले अपन देखेंगे हैमिल्टोनियन साइकिल, उसके बाद ग्राफ कलरिंग का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में दिखा हुआ है तो इसको ज़रूर करेंगे। ब्रांच एंड बाउंड पक्के से आने वाला है, और सेल्समैन प्रॉब्लम, ये चार टॉपिक आप समझ लो कि आपको करने ही करने हैं। देखो एनक्यूएंस अभी तक नहीं आई है, बट एक बार इसको ऊपर से रीड जरूर मार लेना। तो लगभग चार से पाँच टॉपिक होते हैं। सबसे पहले हैमिल्टोनियन साइकिल जो अभी तक नहीं आया है, और ग्राफ कलरिंग आ चुका है तो प्रीवियस ईयर में दो तीन जगह दिखा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ब्रांच एंड बाउंड भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सेल्समैन प्रॉब्लम भी, ठीक है। तो ये चार topic. Then unit number five which is your last unit, तो इसमें यार आप आसानी से सारी चीज़ें कर लेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे बी एफ एस और डी एफ एस से, भले आपको बेसिक ट्री आती नहीं आती, बी एफ एस देखो डी एफ एस देखो, बात खत्म। फिर इसके अंदर एन पी कंप्लीटनेस से प्रीवियस ईयर के काफ़ी क्वेश्चन दिख रहे हैं, मतलब दो दो एक एक दो दो हर साल आ रहा है, तो यार ये ज़रूर देखना। दूसरा हो गया कि हाइट बैलेंस ट्री देख लेना। बाइनरी सर्च ट्री तो मैंने ऑलरेडी वीडियो पढ़ा रखा है true Engineer में, तो जहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो। बेसिक है, जो बाइनरी ट्री होता है बस उसका लेफ्ट साइड जो होता है नोड का वो स्मॉल होगा और राइट साइड नोड से बड़ा होगा, बस इतना सा डिफरेंस है। तो इसके बारे में आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो और एग्जाम्पल दे सकते हो। तो ये हो गया यूनिट वन से लेके फाइव तक के सारे important topics with complete topics. तो मेरे ख्याल से आप लोग समझ में आ गया होगा।